नमस्कार दोस्तों, मैं Astrologer Sachin स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी दर्शकों का। दुख और सुख, सर्दी और गर्मी, ये तो आएंगे और जाएंगे, आप तो सिर्फ अपना बचाव करिए। सर्दी आए तो कंबल लपेट लीजिए, गर्मी आए तो कूलर चला लीजिए या छांव में चले जाइए। वक्त नहीं रुकेगा, बचाव आपको करना है। तो ऐसे ही जून के महीने में क्या अच्छा करना है, क्या बुरा करना है, किन चीज़ों से बचना है, किन चीज़ों से मोहब्बत करनी है, मैं आपको बताऊंगा आपके संपूर्ण राशिफल में Meen Rashi वालों के लिए। तो ये है आपकी गोचर कुंडली, पहले इसे समझें। बुध गुरु और क्या कहते हैं, बुध गुरु और राहु आपके जो बैठे हुए हैं, ये बैठे हुए हैं आपके द्वितीय हाउस में, और सूर्य आपके बैठे हुए हैं थर्ड हाउस में, और शुक्र और मंगल आपके पंचम भाव में, राहु और चंद्रमा आपके अष्टम भाव में, और शनि जो है आपके बैठे हुए हैं व्यय भाव में, यानी कि विदेश यात्रा के भाव में। तो ये है ग्रहों की स्थिति। तो एक और दो तारीख को वाहन सावधानी पूर्वक चलाइएगा, कोई अप्रिय घटना घट सकती है, लड़ाई झगड़ा हो सकता है। गुरु राहु का चांडाल योग धन भाव में होने के कारण धन हानि हो सकती है, आपको अपना जमा धन निकालना पड़ सकता है, मेहनत परिश्रम व्यर्थ हो सकता है, कोई अपनी कीमती चीज चोरी हो सकती है, अपनों से लड़ाई हो सकती है, परिवार में कलह कलेश हो सकता है। तीन और चार तारीख को बुद्धि और को आप बहुत चालाकी से प्रयोग करेंगे और लोग आपकी तारीफ करेंगे। नौकरी और व्यवसाय में माहौल ठीक ठीक रहेगा। राजकीय यानी सरकारी कामों में छोटे से प्रयास से सफलता मिलेगी। किसी वरिष्ठ मित्र या अधिकारी का सहयोग मिलेगा। पाँच और छह तारीख को आप किसी विशेष कार्य के लिए व्यापक योजना बनाकर उस कार्य में जुट जाएंगे। समाज व कार्य क्षेत्र में आपका दबदबा, वर्चस्व, रुतबा कायम रहेगा। भूमि, भवन, वाहन की खरीदारी संभव है। सात तारीख को आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर होगी। भागीदार या पार्टनर से लाभ होगा। आठ जून को घर के बड़े बुजुर्ग आपको सीख देंगे, आशीर्वाद देंगे, उनकी अनुभव से आप तरक्की करेंगे। नौकरी पेशा व्यक्तियों की पदोन्नति या वेतन वृद्धि का समय है। आपके अवसर, आपके अधिक, आपके अफसर यानी सीनियर बॉस आपके अधिकारी आपके काम से खुश होंगे। नौ से ग्यारह जून के मध्य कोई अप्रिय समाचार या संदेश मिल सकता है। भागीदार व पार्टनर की हर गतिविधि पर आपको नजर रखनी होगी। आपके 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 साथ कोई विश्वासघात या धोखा हो सकता है। रुपए पैसों के मामले में किसी पर भरोसा नहीं करें। बारह और तेरह तारीख को आत्मविश्वास व मनोबल के सहारे आप बड़े बड़े काम कर लेंगे और आपको उसका प्रतिफल भी मिलेगा, आपको रिजल्ट भी मिलेगा। योग्यता के अनुसार आपको सफलता मिलेगी, आपका मन प्रसन्न रहेगा। चौदह और पंद्रह तारीख को कार्यों के कार्यों के कार्यों के प्रति मन में संतोष रहेगा, चिंताओं से राहत मिलेगी, काम की स्थिति ठीक ठाक चलती रहेगी।
सोलह सत्रह तारीख को चंद्रमा बहुत ही अच्छी पोजीशन में रहेंगे, महत्वाकांक्षी होंगे आप, आपको सफलता की भूख लगेगी, आप अपने भावी लक्ष्यों को पाने के लिए अग्रसर रहेंगे, सरकार से जुड़े हुए कामों में सफलता मिलेगी, भाग्य का सितारा प्रबल होगा, रुके हुए कामों में गति प्रदान होगी, आप, आपको अपनों से मिलने का मौका प्राप्त होगा। 18 से 20 जून के मध्य आपके ऋण संबंधी समस्याएं पेश आ सकती है। खान पान के मामले का, का में विशेष ध्यान रखें। स्वास्थ्य का कमजोर होना आपको परेशानी देगा। नया काम अभी आरंभ नहीं करें, रुक रुक कर करें तो बढ़िया रहेगा। शत्रु और विरोधी आपको परेशान कर सकते हैं इस महीने में, वो नुकसान पहुंचाने की चेष्टा कर सकते हैं शत्रु 18 से 20 तारीख के बीच में। 21 और 22 तारीख को आपके व्यवसाय में तरक्की होगी, बेकार की उलझनें समाप्त होंगी, आपकी पढ़ाई लिखाई पर आप ध्यान केंद्रित करेंगे, प्रेम प्रसंगों में व्यस्तता रहेगी। 23 जून को कहीं से कोई शुभ समाचार प्राप्त होंगे, समय ठीक है। 24 और 25 जून को घर परिवार में आप प्राथमिकता देंगे, परिवार के साथ वक्त बिताएंगे, परिवार के लोगों की गलतियों को सुधारेंगे। आप अपने कार्यों को बेहतर करने के लिए कुछ सीख सकते हैं। छात्र लोग किसी ग्रुप स्टडी या समर वेकेशन में जा सकते हैं या कुछ नया सीख सकते हैं। सामाजिक गतिविधियों में आप व्यस्त रहेंगे। विद्यार्थी कुछ विशिष्ट उपलब्धियां हासिल करेंगे। छब्बीस और सत्ताईस तारीख को स्वास्थ्य में सुधार होगा। पुराने किए गए निवेश से लाभ मिलेगा, परंतु नए निवेश से आपको बचना चाहिए। आगे चलकर समय मुश्किल है, ध्यान रखना होगा। 28 से 30 तारीख का के मध्य का समय आपके बनते बनते काम रुक जाएंगे, रुक जाएंगे। शत्रु विरोधी होंगे आपके, शत्रु प्रबल होगा, नुकसान होगा आपको। किसी रिश्तेदार या मित्र से, से संबंधित कोई अप्रिय समाचार मिल सकता है। वाहन सावधानी पूर्वक चलाइएगा, कोई दुर्घटनाएं, धन संबंधी दुर्घटनाएं भी संभव है, तो एक्सीडेंट से भी बचिएगा। आपको 55% सफलता मिल रही है, बाकी आपको उपाय करने पड़ेंगे। हनुमान जी की उपासना करते रहिए, हमेशा दिन में दो बार रोज हनुमान चालीसा पढ़िए, सुबह और शाम, और पीपल के पेड़ की सेवा करिए तो कष्ट कम होंगे। विदेश जाने के मामले में हो सकता है कि आपके कामों में तेजी आए, एकदम से मामला बनता हुआ नजर आए, फिर उसके बाद धीमे धीमे वो काम बने, तो विदेश जाने की प्रक्रिया तेज हो सकती है। या आपके खर्चे किसी प्रोजेक्ट पर आप जितनी जोश से जिस काम को शुरू करेंगे, जोश तो बहुत, बहुत होगा, लेकिन काम होगा धीरे धीरे, तो ऐसा कुछ हो जाए होगा आपके साथ इस महीने में। तो खुश रहिए, प्रसन्न रहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब तक, जब तक देखिए, आप मुझे एक खिलौना लीजिए, आपके घर में एक खिलौना होगा। आज मैं एक खिलौने से आपकी किस्मत को जोड़ता हूं। जब आप उस खिलौने में पूरे नए सेल डालते हैं तो वो खिलौना बहुत तेजी से उछलता है, कूदता है, उसमें से आवाज़ आती है, बहुत स्पीड से भागता है।
क्यों भागता है? क्योंकि उसके अंदर सेल एकदम मजबूत होते हैं, बढ़िया होते हैं। जैसे जैसे वो सेल कमजोर हो जाते हैं वैसे वैसे उसकी स्पीड कम हो जाती है। ऐसे ही आपकी किस्मत के जो सितारे हैं, आपकी कुंडली में बैठे हुए सितारे का अगर कमजोर होंगे तो कैसे वो तेजी से भाग सकते हैं। जब एक खिलौना तेजी से नहीं भाग सकता, जब उसके सेल वीक हो जाते हैं तो वो भी कुछ दूर जाके रुक जाता है या बहुत धीरे धीरे चलता है। तो अगर आपके सितारे कमजोर हैं तो आपकी तरक्की भी धीमे धीमे होगी। और अगर आप चाहते हैं कि आपको धीमी धीमी सफलता चाहिए तो लगे रहिए। अब खिलौने को अगर तेज करना है तो क्या करना पड़ेगा? नए सेल बदलने पड़ेंगे। और नए सेल बदलने का मतलब है सेलों में जान फूकनी पड़ेगी, उन सेलों को चार्ज करना पड़ेगा। तो आप जब तक अपनी कुंडली में बैठे हुए सितारों को चार्ज नहीं करेंगे तब तक आपकी गाड़ी भी नहीं चलेगी, किस्मत की गाड़ी। मेहनत आप चाहे कितनी कर लें। आप मुझे एक बात बताइए, कल को आपके स्कूटर का पेट्रोल खत्म हो जाए तो आप कितनी भी मेहनत कर लें वो 50 की स्पीड में उसको धक्का मार के नहीं ले जा पाएंगे। लेकिन उपाय क्या है? पेट्रोल डाल दीजिए, स्कूटर 100 की स्पीड में भागेगा। ऐसे ही जब आप अपनी जन्म कुंडली के सितारे मजबूत कर लेंगे तो आपकी किस्मत भी 100 की स्पीड में भागेगी। क्यों नहीं आप लोग अपनी किस्मत को मजबूत करते हैं, ये मुझे नहीं पता। सब कुछ उपलब्ध है आपके सामने, किसी भी अच्छे एस्ट्रोलॉजर के पास जाइए, मेरे पास आइए, किसी और के पास जाइए, लेकिन सही व्यक्ति के पास जाइए और अपनी किस्मत को चमकाइए। इस वक्त को गवाइए बिल्कुल नहीं। ये जीवन दोबारा मिले ना मिले, इसी जीवन में सितारों को मजबूत करके अपना आज और अपना कल दोनों मजबूत बनाइए, और अपना ही नहीं अपने परिवार का भी। तो अभी दिए गए नंबरों पे जो आप देख रहे हैं नंबर स्क्रीन पर, इसमें फोन मिलाइए, अपनी अपॉइंटमेंट बुक कराइए। अब नहीं तो कब, अभी करिए। नमस्कार। ज्योतिष वो परम ज्ञान है जिसके माध्यम से आप अपने आज और कल को जान सकते हैं। ज्योतिष को लिखने वाले, बनाने वाले ईश्वर हैं, और ईश्वर कभी भी गलती नहीं करते हैं, ये आपको भी पता है। तो अगर आपके जीवन में कुछ गलत हो रहा है, आपके जीवन में कुछ भी सही नहीं है, आप किसी भी परेशानी से परेशान हैं, वो परेशानी छोटी सी हो सकती है, वो बड़ी सी हो सकती है, तो उस समस्या का हल आपकी इस जन्म कुंडली में लिखा है कि इस परेशानी से कैसे आपको मुक्ति मिलेगी। तो आप भी अगर अपनी किसी भी परेशानी से मुक्ति पाना चाहते हैं, चाहे आप महिला हैं चाहे आप पुरुष हैं, तो ये जन्म कुंडली आपकी मदद कर सकती है 110%। तो इस जन्म कुंडली को मंगवाइए, ऑर्डर करिए और अपनी समस्या का समाधान इस जन्म कुंडली के पन्नों में पाइए, चाहे वो समस्या कोई सी भी क्यों नहीं हो। तो मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन आपसे वादा करता हूं, आपकी समस्याओं का हल इस जन्म पत्री में छुपा हुआ है। पढ़िए और जानिए कि आपको आपकी परेशानियों से मुक्ति कब और कैसे मिलेगी। अभी ऑर्डर करें। नमस्कार।